Hello everyone, welcome to Replica World. आज हम बात करेंगे बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस के बारे में। तो हम लोग स्टार्ट करें KVS PGT biology के लिए पढ़ना, और इसमें हम सबसे पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं बायोटेक्नोलॉजी, जो कि क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस lecture में हम डिस्कस करेंगे कि बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है और बायोटेक्नोलॉजी के कुछ एक दो एस्पेक्ट्स भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी आखिर है क्या, what is biotechnology. तो जैसे कि इसके नाम से हमें पता चल रहा है, बायो एंड टेक्नोलॉजी दो शब्दों से मिलकर ये बना हुआ है। यानी जब हम लिविंग World में या लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम बायोटेक्नोलॉजी बोलते हैं। हालांकि अब बायोटेक्नोलॉजी की डेफिनेशन को रिस्ट्रिक्ट करके देखा जाता है कई जगह, बट बायोटेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा वाइड है। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे तो हमें ये चीज़ समझ में आएगी। तो अगर मैं बेसिक एक डेफिनेशन देना चाहूँ तो हम ये बोल सकते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे कि हम मैनिपुलेशन करते हैं जिसकी वजह से हमें बेटर प्रोडक्ट मिल सके, बेटर प्रोसेस मिल सके, जो कि ह्यूमन बीइंग्स के लिए ज़रूरी है, यानी इंसानों के लिए ज़रूरी है। जैसे कि making of curd, bread, wine, ये सब माइक्रोब्स मीडिएटेड प्रोसेसेस हैं। बट इसमें भी हम बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स का यूज़ अगर करें तो ये बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोसेसेस हो जाती हैं और इसको हम माइक्रोबियल बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं, यानी कि माइक्रोब्स के क्षेत्र में जो बायोटेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है। तो बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके तो बहुत सारे काम किए जाते हैं, बट आप बस इतना समझ सकते हैं कि जहाँ पे हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें उसको हम बायोटेक्नोलॉजी बोलते हैं। हालांकि कुछ लोगों का ऐसा मानना है, और हमें क्योंकि ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है तो हम सिर्फ इतना मानते हैं कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हैं सिर्फ वो ही बायोटेक्नोलॉजी में आते हैं। यानी कि अगर हम किसी के डीएनए के साथ छेड़छाड़ करें, उसको मॉडिफाई करें, तो सिर्फ वो ही बायोटेक्नोलॉजी है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बायोटेक्नोलॉजी में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि प्रिंसिपल ऑफ बायोटेक्नोलॉजी क्या है, यानी बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स क्या हैं। तो एक प्रिंसिपल है हमारा जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग की जाती है बायोटेक्नोलॉजी में। इसमें क्या किया जाता है, किसी भी जेनेटिक मटेरियल के केमिस्ट्री को बदल दिया जाता है। वही मैंने बोला कि मॉडिफिकेशन कर दिया जाता है। तो इसमें क्या किया जाता है, किसी और का जीन उठा के किसी और के अंदर डाल दिया प्रोडक्ट बनाने के लिए, ठीक है, ये किसी जीन को हटा दिया, तो मैनिपुलेशन किया जाता है, यानी बदलाव किया जाता है, और इसी को हम बायोटेक्नोलॉजी का एक बहुत अहम हिस्सा मानते हैं। तो अगर हम किसी के जीन में बदलाव कर देते हैं तो उसके फिनोटाइप में भी बदलाव हो जाता है, है ना, मतलब कि जो भी कैरेक्टर्स उसकी बॉडी में दिखते हैं वो भी बदल जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हमने किसी एक गाय के दूध को हम बहुत ज़्यादा एनहेंस करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि उसका जो प्रोटीन कंटेंट है वो बढ़ जाए या एक स्पेशल टाइप की प्रोटीन उस उसके दूध के अंदर आ जाए, तो हम उस गाय के अंदर एक ऐसा जीन डाल सकते हैं जिससे कि अच्छी प्रोटीन्स उसके मिल्क के अंदर आने लग जाएं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, गाय के डीएनए से छेड़छाड़ करी, यानी कि उसको मैनिपुलेट किया, बाहर से कोई जीन लाकर उसमें डाल दिया। इस वजह से उसके मिल्क में प्रोटीन आना शुरू हो गई ज़्यादा अमाउंट में। तो क्या हुआ, फिनोटाइप में देखने को मिला असर, यानी कि जो चीज़ें हमें दिखती हैं, जो कैरेक्टर्स हमें दिखते हैं, उनको हम फिनोटाइप बोलते हैं। तो फिनोटाइप में हमें वो चीज़ देखने को मिली। तो ये एक बहुत अहम हिस्सा होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग बायोटेक्नोलॉजी का। इसके अलावा दूसरा हम क्या प्रिंसिपल अपनाते हैं बायोटेक्नोलॉजी में, maintenance of sterile ambience in processes to enable growth of only the desired organism. जब हम माइक्रोबायोलॉजी में काम करते हैं तो हमें सिर्फ कोई डिज़ायर्ड ऑर्गेनिज्म को ही ग्रो कराना होता है ना। हम जैसे किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया को ग्रो करा रहे हैं लैब में, तो हम उसी को ग्रो कराना चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि कोई अनवांटेड आए। तो अनवांटेड ना आए इसके लिए भी हम बायोटेक्नोलॉजी की चीज़ों का यूज़ करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स भी हैं, जैसे कि एंटीबॉडीज़, वैक्सीन्स, एंजाइम्स, इन सब का हम ये जो सब चीज़ें हैं ये बायोटेक्नोलॉजी की ही then है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि अब आजकल बहुत सारे वेजिटेबल्स आते हैं जो कि बायोटेक्नोलॉजी की देन है, ठीक है। इसके अलावा कुछ और भी क्रॉप्स आते हैं जो कि बायोटेक्नोलॉजिकल क्रॉप्स होते हैं, यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होते हैं। तो इस तरीके से जेनेटिकल मॉडिफिकेशंस करके भी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। मेडिसिन में भी, फूड इंडस्ट्री में भी, एग्रीकल्चर में भी बहुत सारी चीज़ें आती है। वो चीज़ें हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, जहाँ पे हम पढ़ेंगे एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। फिलहाल हम सिर्फ पढ़ेंगे कि बायोटेक्नोलॉजी में क्या क्या प्रोसेसेस होती हैं, ठीक है। देखिए, वैसे तो बहुत सारी प्रोसेसेस होती हैं, बट यहाँ पे जो मेन फोकस रखा गया है इस चैप्टर में, वो रखा गया है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पे, ठीक है। तो हम इसमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में ही पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होती है और ये चीज़ कहाँ से शुरू हुई थी। तो जैसे कि नाम से पता चल रहा है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, रिकॉम्बिनेंट मतलब कोई चीज़ अगर कंबाइन करके बनाई गई हो, ठीक है, तो उसको बोलेंगे रिकॉम्बिनेंट। दोबारा से कंबाइन करके कोई चीज़ बनाई गई हो तो उसको हम बोलेंगे रिकॉम्बिनेंट। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, किसी एलियन जीन को किसी और जीन के साथ अटैच कर देते हैं, किसी बाहर वाले डीएनए को होस्ट के डीएनए के साथ अटैच कर देते हैं। तो इससे जो हमारा डीएनए बनता है नया, वो रिकॉम्बिनेंट होता है, क्योंकि दोबारा से रिकॉम्बिनेशन हुआ, कॉम्बिनेशन हुआ दोनों डीएनए का। तो हम बाहर से कोई एलियन डीएनए या फॉरेन डीएनए लेते हैं और होस्ट के डीएनए के अंदर उसको डाल देते हैं, तो उससे जो डीएनए बनता है उसको हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं और उस टेक्नोलॉजी को हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ये सब चीज़ें स्टार्ट कैसे हुई, कैसे शुरू हुआ था रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़। तो ये चीज़ें तब स्टार्ट हुई जब सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने की कोशिश की गई, जिसमें कि सबसे पहले क्या किया गया, कि जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स होते हैं, ठीक है, उनको किसी प्लाज्मिड उन, उनमें किसी और डीएनए को ऐड करने की कोशिश की गई, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हुई थी linking gene encoding antibiotic resistance with the native plasmid of Salmonella typhimurium. सबसे पहले क्या किया गया कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को लिंक करने की कोशिश करी गई सेल्मोनेला टाइफीमुरियम के नेटिव प्लाज्मिड के साथ में। नेटिव मतलब कि जो नेचुरली उनमें प्लाज्मिड पाया जाता है सेल्मोनेला टाइफीमुरियम में, उनके साथ एंटीबायोटिक एनकोडिंग जीन्स को लगाने की कोशिश जब की गई तो तब ये चीज़ की शुरुआत हुई थी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की। जो स्टैनले कोहन और हर्बर्ट बोयर थे, उन्होंने 1972 में सबसे पहली बार एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को आइसोलेट किया था, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया था, उसको कट किया था। They cut out the piece of DNA from a plasmid which was responsible for confirming antibiotic resistance. तो उन्होंने एक प्लाज्मिड में से एक टुकड़ा काटा, काट कर अलग किया था। सबसे पहले वो टुकड़ा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल था। तो यहाँ से ये चीज़ें शुरू हुई थी, ठीक है। तो अब ये जो कट कटेड डीएनए था, इसको आ, क्या किया गया, फिर एक स्पेसिफिक लोकेशन से लेकर, मतलब कि जो भी डीएनए हमने लिया वो एक स्पेसिफिक लोकेशन से लिया और फिर इस डीएनए को किसी प्लाज्मिड में लगाया और फिर प्लाज्मिड को किसी होस्ट के अंदर ट्रांसफ़र किया। इसके बारे में हम बात करेंगे आगे, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे करी गई थी। तो वो जो कटिंग है वो पॉसिबल हो पाई थी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की वजह से, वो भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम बेसिक स्टेप्स के बारे में बात करते हैं कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में बेसिक स्टेप क्या होता है, कैसे बनाया जाता है एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो भी हमारा डिज़ायरेबल जीन है उसको आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। जो भी हमारा डिज़ायरेबल जीन है उसको आइडेंटिफाई करते हैं, उसके बाद उसको कट करते हैं with the help of restriction enzyme, उसको कट करते हैं। डिज़ायर्ड जीन को सबसे पहले क्या करेंगे, पहचानेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उसको कट कर लेंगे उस पोजीशन से। उसके बाद उसको एक वेक्टर से अटैच करेंगे और उसके बाद ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनेगा इसको हम क्या करेंगे, होस्ट के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। अब इसको हम इस डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। मान लीजिए कि ये हमारा एक फॉरेन डीएनए है और इस डीएनए में हमें एक ऐसा जीन मिला है जिसकी प्रोटीन हमें बहुत यूज़ आएगी, हम कमर्शियली उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ऐसा मान लेते हैं कि ये जो फॉरेन डीएनए है इसमें इंसुलिन के लिए जीन मौजूद है। इंसुलिन प्रोटीन डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है क्योंकि उनके अंदर इंसुलिन नहीं बनता है तो उनको बाहर से लेना पड़ता है। तो मान लेते हैं कि ये जो फॉरेन डीएनए है ये इसके अंदर इंसुलिन का जीन है और अगर उस इंसुलिन के जीन को हम निकाल लेंगे तो हम कमर्शियली भी इंसुलिन प्रोटीन बना सकते हैं पेशेंट्स के लिए।
तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस फॉरेन डीएनए में से वो जीन निकाल लेंगे जो हमें चाहिए, जिससे कि प्रोटीन बनता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस फॉरेन डीएनए को किसी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट कराएंगे, जिससे कि हमारे फ्रेगमेंट्स में बदल जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम एक वेक्टर डीएनए लेते हैं। ठीक है, वैसे तो आप लोगों ने ये चीज़ पढ़ी हुई होगी, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में इसके नहीं जाऊंगी। वेक्टर क्या होता है? वेक्टर एक ऐसी चीज़ होती है जो किसी को भी एक जगह से दूसरी जगह कैरी करने का काम करे, ले जाने का काम करे। जैसे कि मच्छर होता है, वो मलेरिया के लिए वेक्टर का काम करता है। मच्छर की वजह से मलेरिया नहीं होता, मच्छर की वजह से मलेरिया नहीं होता है, प्रोटोजोआ की वजह से होता है, प्लाज्मोडियम की वजह से होता है। तो प्लाज्मोडियम को गंदे पानी से लेकर आता है मॉस्किटो और वो उसको इंजेक्ट करता है इंसान के खून के अंदर जब वो इंसान को काटता है। तो जब इंसान को मच्छर काटता है मलेरिया का, तो फिर उसके काटने के थ्रू, उसके बाइट के थ्रू क्या होता है कि जो हमारा ये प्लाज्मोडियम होता है ये बॉडी के अंदर पहुंच जाता है। तो मॉस्किटो का काम सिर्फ इतना है कि वो गंदे पानी से उसको इंसान तक पहुंचाएगा, तो वो एक वेक्टर की तरह काम कर रहा है। तो यहाँ पे वेक्टर की ज़रूरत होती है ताकि जो हमारा ये डिज़ायर्ड जीन है, ये जो हमारा डिज़ायर्ड जीन है, इसको किसी होस्ट में भेजा जा सके मल्टीप्लाई होने के लिए। इसीलिए हमारा जो वेक्टर डीएनए है उसकी हमें ज़रूरत है। तो एक वेक्टर डीएनए यूज़ किया जाता है, ठीक है, जो कि क्या काम करता है, ट्रांसफ़र करने का काम करता है। देखिए वेक्टर डीएनए हम किसको यूज़ कर सकते हैं, वैसे तो डिफरेंट टाइप के वेक्टर डीएनए होते हैं, हम वेक्टर को भी बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, बस ये आज एक इंट्रोडक्टरी lecture है। तो वेक्टर हम ऐसे चीज़ को यूज़ करेंगे जो कि सेल्फ रेप्लिकेटिंग हो, खुद रेप्लिकेट कर सकता हो, ठीक है, हमें ऐसा यूज़ करना है। तो वेक्टर में हम ज़्यादातर प्लाज्मिड, वैसे तो बहुत सारे यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे प्लाज्मिड का एग्जाम्पल दिया हुआ है कि हमने एक प्लाज्मिड वेक्टर लिया है। तो हम एक प्लाज्मिड वेक्टर लेंगे और क्या करेंगे, जैसे कि ये हमारा डिज़ायर्ड फ्रेगमेंट है, इसको लेंगे, ठीक है, और वेक्टर डीएनए लेंगे और वेक्टर डीएनए को उसी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करेंगे जिससे हमने फॉरेन डीएनए कट किया था, ताकि एंड्स एक तरीके के मिले, जैसे ये एंड्स हैं ऐसे ये वाले एंड्स भी मिले। फिर इसको लेंगे और इसमें अटैच कर देंगे, फॉरेन डीएनए को लेंगे और इस वाले वेक्टर डीएनए में अटैच कर देंगे। तो वेक्टर डीएनए में जैसे ही हमने अटैच किया तो अब ये बन गया हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो हमने क्या किया, जीन ऑफ इंटरेस्ट को या डिजायर्ड डीएनए को हमने वेक्टर में अटैच कर दिया, जिससे हमारा बना रिकॉम्बिनेंट डीएनए। ये बन गया हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ठीक है। अब लाइगेज एंजाइम की हेल्प से हम इन दोनों को ज्वाइन करा देंगे। इसके बाद अब क्या होगा यहाँ पे, अब हम इसको होस्ट में ट्रांसफ़र कर देंगे जो सुटेबल होस्ट होगा। सुटेबल होस्ट में जैसे ही हम ट्रांसफ़र करेंगे तो वो जो होस्ट है वो ट्रांसफॉर्म्ड हो जाएगा, ट्रांसफॉर्म्ड होस्ट कहलाएगा या ट्रांसफॉर्म्ड सेल कहलाएगा, क्योंकि अब उसमें एक अलग टाइप का डीएनए है जिसको हमने बोला रिकॉम्बिनेंट डीएनए।
अब जो ये रिकॉम्बिनेंट ऑर्गेनिज्म या ट्रांसफॉर्म्ड ऑर्गेनिज्म है, जब ये डिवाइड करेगा, जब ये रिप्रोड्यूस करेगा, तो वो ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए की प्रॉपर्टी अगली जनरेशन में भी जाएगी और यही हमें चाहिए, ठीक है। अब बात ये आती है कि हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ क्यों करते हैं। हालांकि हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी के लिए मैं इतना बोल सकती हूँ कि जब भी हमें अपने किसी डिज़ायर्ड जीन की क्लोनिंग करानी होती है, हम चाहते हैं कि ये बहुत सारा जीन हो हमारे पास ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बना सकें, तब हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। जैसे कि हमें इंसुलिन चाहिए, हम कमर्शियली इंसुलिन बनाना चाह रहे हैं, तो नेचुरली तो किसी की बॉडी से निकाल के हम नहीं डाल सकते ना, फिर उसकी बॉडी में कम हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपके घर में किसी के अंदर इंसुलिन की कमी है, तो आपकी बॉडी में से निकाल के अगर उसको दे देंगे तो आपके अंदर कमी हो जाएगी, है ना। तो हम चाहते हैं कि कमर्शियली बनाए, तो उसके लिए हमें जीन भी ज़्यादा चाहिए होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके। तो पहले जीन को क्लोन कराया जाता है। तो जीन की क्लोनिंग के लिए हम क्या करते हैं, उसको वेक्टर से अटैच कर देते हैं और किसी और ऑर्गेनिज्म में डाल देते हैं जिसमें कि वो तेज़ी से मल्टीप्लाई करता है, तो जीन की बहुत सारी कॉपी बन जाती हैं और इसी के लिए हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब ये हो जाता है, तो इस तरीके से हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं और इस तरीके से किया जाता है। तो आज के लिए तो हम इतना ही रखेंगे, आगे फर्दर lecture में हम पूरा डिटेल में देखेंगे कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में किन किन चीज़ों का यूज़ किया जाता है, ठीक है, किस तरीके से किया जाता है, इस केमिकल लेवल पे भी देखेंगे और इस पूरी प्रोसेस को हम समझेंगे, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये lecture आपको समझ में आया होगा और बायोटेक्नोलॉजी के बारे में आप थोड़ा बहुत समझ पाए होंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।